एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं बहुत बढ़िया हूँ। तो अपना ca foundation में हम लोगों हम लोग कर रहे थे इंडियन रेगुलेटरी सिस्टम, जिसमें हम लोग लास्ट पार्ट कवर करने वाले हैं। तो चलिए मैं डायरेक्ट यहीं से स्टार्ट करता हूँ इंडियन रेगुलेटरी सिस्टम का लास्ट पार्ट, और वो क्या है? Structure of structure of the Indian judicial system, यानी इंडियन जुडिशियल सिस्टम का स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग प्रोविजन क्या कहता है, इसके रिगार्डिंग थोड़ा सा मैं जूम कर लूं। इसके रिगार्डिंग प्रोविजन ये कहता है, when there is a dispute between citizen or between citizens and the government, यानी कि यहाँ पे दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, दो लोगों के डिस्प्यूट की बात बताई जा रही है, एक इनके बीच की और एक गवर्नमेंट के बीच की। किसकी? एक चल रहा है सिटीजन के बीच के डिस्प्यूट की बात चल रही है, और दूसरा दूसरा चल रहा है, ये सिटीजन तो है, ये सिटीजन है, और सिटीजन के साथ में किसके डिस्प्यूट की बात चल रही है? गवर्नमेंट के डिस्प्यूट की बात चल रही है। तो एक बात बताइए, अगर जहां कहीं भी क्या होगा, जहां कहीं भी क्या होगा डिस्प्यूट, इन that case उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए कोई ना कोई जुडिशियल बॉडी या जुडिशरी बॉडी आएगी, हाँ या ना? आएगी। ओके, तो अब वो बॉडी कौन कौन सी है? तो the function of judiciary system of India are, judiciary system का फंक्शन क्या क्या है? तो सबसे पहला regulation of the interpretation of act and code, यानी कि जो एक्ट्स या कोड्स होते हैं इनके अगर मैं रेगुलेशन ना बोलूं, अगर मैं बोलूं इनके लैंग्वेज का इंटरप्रिटेशन, इनके लैंग्वेज का इंटरप्रिटेशन, इनके लैंग्वेज का, इनके लैंग्वेज का, इनके लैंग्वेज का क्या होगा बाबू? इनके लैंग्वेज का होगा इंटरप्रिटेशन, यानी कि एक्ट का लैंग्वेज क्या कह रहा है उसको इंटरप्रेट करना। Okay, next one, resolution, dispute resolution देना, ठीक है। फिर promotion of fairness among the citizen of land. Citizen of land का मतलब citizen of India, citizen of India, यानी कि फेयरनेस को प्रमोट करना, यानी यानी कि कोर्ट जो है वो किसी एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल के अगेंस्ट में जजमेंट नहीं देगा जब तक कि दोनों साइड के तथ्यों को जान ना ले। क्लियर है? हाँ सर, क्लियर है। ओके, तो इंडिया में कौन कौन से कोर्ट हैं? तो इंडिया में सबसे पहला सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट यानी कि सुप्रीम को बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट को बोलते हैं apex body of judiciary. Supreme court को क्या बोलते हैं? Apex body of judiciary. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? छब्बीस जनवरी। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था बाबा? छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी। ओके, छब्बीस जनवरी nineteen fifty. C J I, Chief Justice of India, is the highest authority appointed under Article one twenty-six. C J I जो होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो होता है वो हाईएस्ट अथॉरिटी होता है, ठीक है। किस चीज के लिए? कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के लिए। Okay, the principal bench of Supreme Court consist of consist of seven members including C J I, including C J I. तो मैं बोलूं, तो अगर मैं बोलूं कि सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच होता है उसमें कितने लोग होंगे? उसमें होंगे सात लोग, एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और इनके साथ में सिक्स members, यानी कि टोटल मिला के सात, टोटल मिला के सात, ठीक है। Okay, presently the number of the number of the number has increased to thirty four including C J I due to raise in the number of cases and workload. ये देखो स्टार्ट में ये था, ये कब था? At the beginning. At the beginning कितने थे? सात। अब भी कितने हैं? अब भी हैं सी जे आई और थर्टी मेंबर्स। क्लियर है? हाँ जी सर, क्लियर। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट कर्सर कहाँ चला जाता है? ओके देखो, an individual can seek a relief in Supreme Court by filing a writ petition under Article thirty-two। ठीक है, अगर किसी इंडिविजुअल को रिलीफ के लिए फाइल करना है सुप्रीम कोर्ट में केस, तो वो रिट पिटीशन फाइल करेगा आर्टिकल थर्टी टू के तहत। क्लियर है? हाँ जी सर, क्लियर है। Now next one, high court. Next one, high court. Okay, Supreme Court जो है वो क्या है? एपेक्स बॉडी है। हाई कोर्ट क्या होता है? ये हर एक स्टेट में होता है, ये हर एक स्टेट में। इंडिया के लिए सबसे बड़ा कोर्ट कौन सा है? Supreme court. और एक स्टेट में कौन होता है? हाई कोर्ट। ठीक है, अब देखो, अब देखो, अब एक चीज देखो, the highest court of appeal in each state. State में अपील करने के लिए सबसे हाईएस्ट कोर्ट या यूनियन टेरिटरी में अपील अपील करने के लिए सबसे हाईएस्ट कोर्ट कौन सा होता है? हाई कोर्ट होता है। आर्टिकल दो सौ चौदह of the Indian Constitution state that there must be a high court in each state. Article दो सौ चौदह बोलता है कि हर एक स्टेट में हाई कोर्ट एक हाई कोर्ट होगा। The high court has appellate original jurisdiction and supervisory jurisdiction. High court का काम क्या करना है? Appeal, appeal, Original jurisdiction and supervisory jurisdiction देने का काम है किसका? हाई कोर्ट का। Clear? Okay. However, article दो सौ सत्ताईस of the Indian Constitution limit the High Court supervisory power. लेकिन हाई कोर्ट के सुपरवाइजरी पावर को लिमिट कौन करता है? आर्टिकल दो सौ सत्ताईस। हाई कोर्ट के सुपरवाइजरी पावर को लिमिट कौन करता है? आर्टिकल दो सौ सत्ताईस। In India there were, India में अब भी पच्चीस हाई कोर्ट है, पच्चीस हाई कोर्ट है। One of the each state and union territory and one of each state and union territory, ठीक है। Six state share a single high court. देखो नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट के छह स्टेट को मिला के सिर्फ एक ही हाई कोर्ट है, वो है असम में। कहाँ पे? असम में। कहाँ पे? असम में। क्लियर है? Okay. An individual can seek remedies against violation of fundamental right in the High Court by filing a writ petition under Article twenty-two to six. Clear है? सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको रिट पिटीशन, सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको फाइल करना है, ठीक है, इंडिविजुअल को रिलीफ चाहिए और उसके लिए केस फाइल करना है तो उसको रिट पिटीशन फाइल करना पड़ेगा under article thirty two. And अगर हाई कोर्ट में फाइल करना है तो आपको फाइल करना पड़ेगा under article two twenty six. फिर एक क्वेश्चन है, which is the oldest high court in the country in India? Calcutta high court, जो कि एस्टेब्लिश हुआ था दो जुलाई अठारह सौ बासठ को, दो जुलाई अठारह सौ बासठ को। कैलकाटा हाई कोर्ट जो है वो इंडिया का सबसे पुराना हाई कोर्ट है। Okay, now next one, district court. District court, district court, district court, district court कौन है? Below the high court are district court. High court के नीचे जो कोर्ट होता है उसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोलते हैं। District court, the court of district जज deal with the civil law matters, यानी सिविल लॉ मैटर कौन करेगा? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में क्या होगा, सुना जाएगा। Contractual dispute and claim for damage E T C, वो सब कहाँ पे हो, इन सब की हियरिंग कहाँ पे, इन सब की हियरिंग होगी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। The court of session deals with criminal matter, the court of session deal with, और साथ ही साथ क्रिमिनल मैटर भी डील करता है। Under pecuniary jurisdiction a civil जज can try suit valuation not more only than two crore, ठीक है। Okay, jurisdiction means power to control. Court get territorial jurisdiction based upon the area covered by them, ठीक है। हर एक कोर्ट का अपना अपना क्या होता है, पावर होता है, अपना अपना क्षमता होता है। ऐसा नहीं कि आ, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जज रहेगा वो सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जाके क्या कर देगा, अपना वर्डिक्ट दे देगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कौन कौन से मामले की सुनवाई होगी? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में civil law and criminal law, clear, okay. Now metropolitan court, metropolitan court क्या बोलता है? Metropolitan court are established in metropolitan, नाम से क्या लगता है मेट्रोपॉलिटन, ये कहां पे मिलेगा अपने को? मेट्रोपॉलिटन सिटी में मिलेगा। In consultation with the high court where the population is ten lakh or more, यानी कि जहां पे पॉपुलेशन, जिस सिटी शहर में पॉपुलेशन दस लाख से ज्यादा होगा वहां पे हाई कोर्ट के हाई कोर्ट के हाई कोर्ट के कंसल्टेशन से ही मेट्रोपॉलिटन कोर्ट बनेगा। चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट यानी C M M has power as a chief judicial magistrate and metropolitan magistrate has power as the court of magistrate of first class, ठीक है। जो चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होगा उसके पास पावर होगा सी जे एम का, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का, और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो होगा उसके पास पावर होगा court of magistrate first class वाले, क्लियर है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर जो है वो खत्म होता है, ठीक है। बट ये अभी नहीं करना चाहिए, ये करेंगे लास्ट में, पहले कर ले question. Okay, a chartered accountant, a chartered accountant, a chartered accountant should be aware of law because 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 हाँ जी, तो a chartered accountant, a chartered accountant should aware of law because, क्यों लॉ के बारे में क्यों अवेयर होगा? He has right to uh, he has to be an expert in law. क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट लॉ में एक्सपर्ट होते हैं? नहीं। He has argue in court and Supreme Court. अरे वकील थोड़ी है भाई, नहीं करेंगे। Next one, he has advice management and client on legal matter at the basic और थ्रेशोल्ड लेवल. Yes, सी। अरे अपने को अपने को क्लाइंट को सर्विस देनी है, ठीक है, तो अपने को मैनेजमेंट को सर्विस देना है, कंपनी के मैनेजमेंट को सर्विस देना है, फर्म के मैनेजमेंट को, को सर्विस देना है, तो उतना तो अपने को लॉ पता होना चाहिए। हाँ जी, ठीक है। Now next one, which of the following is not a main source of law in India? Main source of law.
तो main source of law India में क्या नहीं है? Legal text book, parliament, state assembly, constitution है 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 लीगल टेक्स्ट बुक वो नहीं है, मेन सोर्स ऑफ लॉ नहीं है, ठीक है। Okay, next one, in India we follow the federal system of government. That means federal का मतलब क्या होता है कि पावर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया सेंटर और स्टेट के बीच में, और इंडिया क्या है? क्वासी फेडरल, ठीक है। ओके, कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कब किया गया था? कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कब किया गया था? कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया गया था पचास में, ठीक है। Okay, income tax law, income tax income tax law जो है वो पार्ट है किसका? सेंट्रल लिस्ट का, ठीक है। The law the law connected with violation of rules and law and punishment, the law concerned with violation of rule of law and punishment of the same is called criminal law. It's called criminal, ठीक है। Okay, next one, which of the following is not an example of civil law? Civil law का एग्जाम्पल कौन सा नहीं है? Breach of contract civil law में कवर होता है, non delivery of goods civil law में कवर होता है, non payment of non payment of due civil law में होता है, ये नहीं होता है, ये नहीं होता है, यानी कि आंसर कौन है? C. Okay, next one, when the law is proposed in parliament, जब पार्लियामेंट में लॉ को प्रपोज किया जाता है तो वो सिर्फ बिल ही रहता है। Which of the following is not a department of Ministry of Finance? Ministry of Finance का डिपार्टमेंट कौन सा नहीं? इकोनॉमिक अफेयर है, हाँ जी है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर भी है, रेवेन्यू भी है, डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट नहीं है, ठीक है। Next, court get territorial limit based on, court को टेरिटोरियल लिमिट जो मिलता है वो किसके बेसिस पे मिलता है? Local, the local limit within which the party reside and local limit within which the property under dispute is located, यानी कि इधर ए और बी, क्लियर है। तो यहाँ पे आपका हो जाता है चैप्टर, यहाँ पे आपका हो जाता है चैप्टर ओवर, ठीक है। तो हमने आज चैप्टर को ओवर कर दिया, ठीक है। सो नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे? नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट क्लास में Next class अपना किससे स्टार्ट होगा? Indian contract act eighteen seventy two. Clear? Answer clear है? तब तक के लिए tata, bye bye, see you in the next class. And अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, Bell Icon हिट कर लें ताकि आपको आने वाले सारे अपडेट मिलते रहे। तब तक के लिए thank you so much, tata, bye bye, love you guys.